नमस्कार, आप देख रहे हैं Uttarakhand live news. मैं हूं आपके साथ अंजलि। आज हम पहुंच चुके हैं वार्ड नंबर 91 में, जो कि हम आज जानेंगे कि जिस तरीके से हर एक पार्षद का सपना है अपने वार्ड को एक आदर्श वार्ड बनाने का, तो आज हमारे बीच में मौजूद हैं वार्ड 91 के पार्षद मिस्टर सुखबीर बुटोला जी। तो हम आज उनसे जानेंगे कि क्या कुछ खास उन्होंने अपने वार्ड के लिए किया है। नमस्कार सर, स्वागत है हमारा इस खास प्रोग्राम में आपका। और सर, मैं ये जानना चाहूँगी आपसे कि जिस प्रकार से हर एक पार्षद का सपना है अपने वार्ड को एक आदर्श वार्ड बनाने का, तो क्या प्रयास रहा जिस तरीके से आप 2018 से अभी तक आप, आप पार्षद कर, कर रहा है, तो आपने क्या-क्या अपने वार्ड के लिए एक आदर्श वार्ड बनाने के लिए किया है, उसके बारे में सर बताएं।
सबसे पहले तो मैं आपके चैनल का धन्यवाद व्यक्त करता हूँ कि आपके माध्यम से जो वार्डों की समस्याओं का स-, अ, को उठाने का प्रयास आपका रहा है, मैं इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद व्यक्त करता हूँ। हमारे इस वार्ड में बहुत बड़ी समस्या हमारी पेयजल से संबंधित समस्या थी कि जिस तरीके से यहाँ पर पानी की बहुत बड़ी समस्या थी, बहुत विकराल रूप यहाँ पर पेयजल का, का रहता था। उसके समाधान के लिए हमारे ने एक सौ छियासठ करोड़ की विश्व बैंक की योजना में निरंतर काम चल रहा है। पेयजल टैंक हमारा बन गया है, लाइनें हमारी पूरे चंद्रबनी क्षेत्र में बिछाई जा रही हैं और बहुत ही जल्द हमारे बीच में इस गर्मी में मेरे को लगता है कि हम पेयजल की समस्या का समाधान हमारे बीच में हो जाएगा। इसके अलावा हमारे बीच में बहुत ज़्यादा समस्या थी, अपने विद्युत पोलों की समस्या थी। हमारे नगर निगम के माध्यम से यहाँ पर 80 से अधिक विद्युत पोल यहाँ पर जहाँ पर लंबी विद्युत कनेक्शन थे वहाँ पर लग चुके हैं। इसके अलावा अभी आपने देखा ही कल ही हमारे नगर निगम के माध्यम से एलईडी लाइट लगने का कार्य भी हमारे बड़ोवाला वार्ड में शुरू हुआ है। उस दूसरा नंबर हमारा इस चंद्रबनी का है और बहुत जल्दी हमारा मेरे को लगता है मार्च फर्स्ट वीक में हम पूरे इस चंद्रबनी क्षेत्र में एलईडी लाइट भी लगाने जा रहे हैं। तो बहुत बड़ी उपलब्धि हमारी है एलईडी लाइट से संबंधित कि जो अंधेरा पूरे क्षेत्र में रहता था बहुत जल्द हमारे बीच में उजाला आने वाला है। इसके अलावा सड़कों की बहुत ज़्यादा समस्या अभी है और हमने दो साल के अंदर में लगभग मैं ज़्यादा नहीं कहता हूँ, साढ़े तीन किलोमीटर सड़क हमने अभी लोक निर्माण विभाग के माध्यम से बना दी है। इसके अलावा बारह सड़कें हमने एमडीडीए के माध्यम से बनाई हैं और लगभग तेरह चौदह सड़कें हमारी नगर निगम के माध्यम से हमारे बीच में दो साल के अंदर हमने बनाई हैं। परंतु बीच में क्या कोरोना काल के दौरान में कुछ काम में थोड़ी धीमी गति हुई है, पर हमारा प्रयास है कि इस वर्ष हम बहुत ज़्यादा काम अपने इस वार्ड में करने जा रहे हैं। इसके अलावा हमारे बीच में वेडिंग जोन की भी समस्या का समाधान हम नगर निगम के माध्यम से यहाँ पर करने जा रहे हैं। लगभग डेढ़ सौ वेंडरों को हम यहाँ पर वेडिंग जोन में दुकान देने का काम यहाँ पर नगर निगम के माध्यम से करेंगे। इसके अलावा यहाँ पर हमारा जो एक प्रस्तावित है ओपन जिम, हमारा चंद्रबनी मंदिर आप लोगों ने देखा भी होगा, तो वहाँ पर हमारा ओपन जिम के लिए प्रस्तावित है नगर निगम को। तो किस हर तरीके से हम यहाँ पर अपने क्षेत्र के विकास के लिए कृत संकल्प हैं।
और सर, जिस तरीके से अगर हम बात करें तो बीच में आपके वार्ड के ही कुछ लोग जो थे बहुत परेशान थे कि आ, जो आपका चंद्रमणि रोड से जो मेन रोड आ रहा है वाइल्ड लाइफ रोड का, तो यहाँ पर बहुत से लोग बीच में बहुत परेशान थे कि लाइट नहीं है, अंधेरा है। तो बहुत सारे लोग जब परेशान थे तो उस विषय के समय पे आप तक भी वो लोग पहुँचे या क्या है, कैसा रहा, वो थोड़ा सा उसके बारे में बताएँ कि उनकी जो प्रॉब्लम थी उसको कैसे आपने उनको समाधान दिया था।
दरअसल आप ही के माध्यम से मेरे पास यहाँ पर लाइट से संबंधित शिकायत आई थी। कुछ लोगों के द्वारा भी शिकायत की गई थी कि चंद्रबनी वाइल्ड लाइफ रोड पे बहुत ज़्यादा अंधेरा रहता है और हमने प्रयास किया नगर निगम के माध्यम से दस विद्युत पोल हमारे द्वारा लगाए गए और लगभग छः सात लाइटें हमारी इस चंद्रबनी वाइल्ड लाइफ रोड पर लगाई गई, पर अभी भी कुछ समाधान बाकी है। मैंने अभी कहा आपको कि अभी मार्च महीने में हम पूरी क्षेत्र को जगमाने जा रहे हैं और एलईडी लाइट का काम भी हमारे आरकेडीए के बाद हमारे चंद्रबनी में शुरू होने जा रहा है। और इसके अलावा लगभग सोलह सौ हमारे विद्युत पोल इस चंद्रबनी वार्ड में है और हर पोल पर हमारा लाइट लगने जा रही है। इसके लिए मैं नगर निगम का भी बहुत बहुत धन्यवाद व्यक्त करूँगा।
और सर, जिस तरीके से अगर हम बात करें तो रोडों की, क्योंकि रोड हम अगर देखें यहाँ पर ऑन रोड अगर देखा जाए तो ये रोड की भी समस्या जो है बहुत ज़्यादा ख़राब हो रखा है रोड, तो उसमें क्या प्रयास है आपका, क्योंकि ये रोड कब तक ऐसे रहेगी? बहुत सारे लोग हैं जो रोडों के माध्यम से आए दिन कई एक्सीडेंट्स होते हैं, कुछ होते हैं, हालाँकि रोडों पर भराव तो दिखाई दे रहा है, पर जो रोड प्रॉपर बननी है वो क्या है, कब तक उन लोगों से कब तक रहेगा, क्या है उसमें?
दरअसल ऐसा है कि क्योंकि अभी जल निगम ने दोनों साइड में पेयजल लाइनें बिछाई हैं और हमारी जल निगम के अधिकारियों से वार्ता हो चुकी है। उनके द्वारा लोक निर्माण विभाग को पैसा स्वीकृत कर दे दिया गया है और मेरे को लगता है इसी अगले हफ्ते पर लोक निर्माण विभाग भी इस पर जल्दी काम शुरू करेगा और जो रोडें हमारे बीच में टूटी हुई हैं ये जल्दी हमारे बीच में बनेंगी। इसके अलावा ये हमारा भुत्तोवाला चौक से चोइला और आपका फिर आपका चोइला चंद्रबनी वाली जो रोड है, अमर भारती वाली शमशान घाट वाली रोड, इसका भी माननीय मुख्यमंत्री जी के द्वारा घोषणा की गई है और इसको चार किलोमीटर का हमारे माननीय विधायक जी श्री सहदेव सिंह पुंडीर जी के माध्यम से वित्तीय स्वीकृति मिल चुकी है। तो बहुत जल्द हमारे बीच में इस मुख्य मार्ग का निर्माण होने जा रहा है और मेरे को लगता है कि मार्च अप्रैल के बीच में ये काम भी हमारे बीच में शुरू होगा।
और सर, अगर हम बात करें तो बहुत सारी जैसे कि क्षेत्र के अंदर बहुत सारी सुविधाएँ आती हैं, बहुत सारे प्लान आते हैं जो आम जनता के लिए होते हैं, तो क्या कुछ ऐसा हुआ कि आपके माध्यम से उन लोगों तक वो जो उनका प्लान है, जो सरकार की तरफ से कोई लाभ का कोई आया है, वो आपने उन लोगों तक पहुंचाया है, कुछ ऐसा है?
अभी लॉकडाउन के दौरान में जिस तरीके से सरकार की हमारे कोरोना काल में अपना श्रम विभाग के माध्यम से हमारे 1200 किटें इस चंद्रबनी वार्ड में बंटी हैं, जो हमारे मज़दूर यहाँ पर जिनको राशन नहीं मिल पा रहा था, उनके द्वारा श्रम विभाग के माध्यम से हमारे द्वारा यहाँ पर 1200 राशन की किटें इस क्षेत्र में बांटी गई हैं। इसके अलावा पेंशनों से संबंधित लगभग 120 पेंशनें हमने इस दो साल के दौरान में यहाँ पर विधवा, विकलांग और वृद्धा पेंशनें हमारे द्वारा इस क्षेत्र में लगाई गई हैं। तो निरंतर प्रयास ये रहता है कि पूरे क्षेत्र के लोगों को हर योजना का लाभ मिले। इसके अलावा अपनी नंदा देवी कन्याधन योजना में भी कई पात्र बालिकाओं के फॉर्म हमारे द्वारा भराए गए हैं और लगभग लगभग सत्तर से अस्सी के करीब यहाँ पर अपनी जो इंटर पास लड़कियाँ उनको इस सहायता में इस योजना में सहायता मिल चुकी है।
और सर, जिस तरीके से अगर हम बात करें तो अभी रिसेंटली जो अभी आया है सौ रुपये इस टाइम पे जो अभी बिजली का कनेक्शन का जो चल रहा है, तो क्या उसमें आपके क्षेत्र से या आपके माध्यम से कुछ लोगों को किया जा रहा है?
बीपीएल के लिए उसको रखा गया है कि जो बीपीएल कनेक्शन, तो लगभग छः सात लोगों को अभी हमारे द्वारा यहाँ पर कनेक्शन पेयजल के दिए गए हैं, पर अभी हमारी वार्ता चल रही है कि इसमें और भी लोगों को जो जिनका बीपीएल कार्ड नहीं है उनको भी इसका लाभ दिया जाए। तो हमारे एक्शन से बात हुई, उन्होंने कहा कि कुछ ऐसे चिन्हित लोगों को भी आप दे दीजिए और हम उनका कनेक्शन करवा देंगे।
और सर, एक चीज़ और है जो कि हमारा पूरा देश इस चीज़ को जानता है और आ, आम जनता भी इस चीज़ को बहुत अच्छे से जानती है कि जैसे कि आ, हर एक नेता ने या हर एक व्यक्ति ने जो जीवन जिया है या नेता ने राजनीति की है, पर आपकी अगर हम बात करें जो कि हमारे इस समय पे जो अपने सौ वार्ड के जो पार्षद हैं, तो अगर हम देखें तो कि ये इस समय एक ऐसा रहा जब आप लोग 2018 में आप लोग पार्षद नियुक्त हुए, उसके बाद अगर समय अगर ऐसा देखा जाए कि आप लोगों के दौरान ही एक कोरोना काल ने दस्तक दी, जो पूरा देश इस चीज़ में कहर पड़ा था जिस इसमें, तो आपने अपनी उस ज़िम्मेदारी को, क्योंकि आप क्षेत्र पार्षद हैं, बहुत सारे लोग इतने परेशान थे, लॉकडाउन लग गया था, तो वो वो थोड़ा सा हम उन, उन झलकियों पे थोड़ा सा आपके मुखारबिंद से हम जानना चाहते हैं कि वो समय आपने लोगों की कैसे मदद करी और कैसे आपने वो समय को संभाला, क्योंकि आप एक पार्षद हैं, आपको क्षेत्र में भी रहना पड़ रहा था और आपको घर का भी देखना पड़ रहा था, तो वो ज़िम्मेदारी आपने कैसे निभाई, थोड़ा सा उसके बारे में हम जानना चाहते हैं।
देखिए, पहले तो मैं ईश्वर का शुक्र मनाता हूँ कि इस कोरोना काल में हमें एक नया जीवन दिया है, हमें ये प्रेरणा मिली है कि हम एक दूसरे की मदद कैसे कर सकें। और मैं बहुत सौभाग्यशाली हूँ कि इस कोरोना काल में हमने हमारे जो यार दोस्त हैं, हमारे मित्र हैं, उनके द्वारा बहुत ज़्यादा मदद इस चंद्र चंद्रमणि क्षेत्र में की गई है। हमारे द्वारा दो दो अपना किचन यहाँ पर चलाई गई और निरंतर चलती रही सवेरे और शाम को। इसके अलावा एनजीओ के माध्यम से भी हमें राशन उपलब्ध होता रहा और मैं मेरे द्वारा जो यहाँ पर राशन बांटा गया, लगभग 1280 लोगों को हमने अपने इस कोरोना काल में मेरे माध्यम से बांटा है, जो राशन बांटा है और पूरी किट हमने बनाकर दी गई थी। और निरंतर सुबह से शाम तक हम लोग अपना किचन के माध्यम से लोगों को पका हुआ भोजन भी उपलब्ध कराते रहे। इसके अलावा पुलिस की सहायता से भी बहुत ज़्यादा राशन यहाँ पर बटा। इसके अलावा श्रम विभाग के माध्यम से राशन बटा। तो मुझे नहीं लगता कि इस पूरे चंद्रमणि क्षेत्र में कोई भी इस कोरोना काल में भूखा रहा हो। और और भी एनजीओ के माध्यम से बहुत ज़्यादा लोगों की मदद यहाँ पर कोरोना काल में रही और मैं इसके लिए धन्यवाद भी व्यक्त करता हूँ कि ऐसा मौका भगवान ने मेरे को दिया।
सर, अभी जैसे कि आपने अभी बताया कि आपके माध्यम से ये ये कार्य यहाँ पर हुए हैं, आगे का क्या प्लान है? क्योंकि अभी आपके पास और भी समय है अभी पूरे आपके पाँच साल होने में, तो आगे आपका कुछ ऐसा क्या प्लान है क्षेत्र को लेके, थोड़ा सा वो भी आप हमसे डिस्कस कर सकते हैं।
देखिए, अभी तो बहुत ज़्यादा काम होने बाकी हैं। अभी हमारे बीच में हमारी प्राथमिकता है कि यहाँ पर सीवर का काम हो। अभी गैस पाइपलाइन का काम हमारे बीच में जल्दी ही शुरू होगा। इसके अलावा कई ऐसी योजनाएँ कि यहाँ पर हम जो मैं, मेरा मानना है कि यहाँ पर स्वास्थ्य की स्थिति और बेहतर हो सकती है। इसके अलावा ख़ास हमारा है कि सफाई पर विशेष ध्यान इस पूरे क्षेत्र के लोगों को देना चाहिए। मैं तो आ, हमारा प्रयास रहता है कि सब लोगों को जागरूक करने का, पर जब तक जन भागिता सहभागिता नहीं होगी तब तक ये काम असंभव है। तो मेरा आपके चैनल के माध्यम से भी सबसे अनुरोध है कि स्वच्छता पर सभी लोग ध्यान दें और कूड़ा इधर उधर सड़कों पर या अन्य जगह पर ना फैले, केवल कूड़ा कूड़ेदानों पर ही डालें। इसके अलावा हमारे बीच में कई और भी समस्याएँ हैं कि जैसा हमारा एक बहुत महत्वपूर्ण मार्ग है पटियों से घराट, ये वन विभाग के अंदर से होके जाता है और लगभग तीन ये हमारे धर्मपुर और सहसपुर विधानसभा दोनों को जोड़ता है। तो मेरी प्राथमिकता है कि इस मार्ग का निर्माण बहुत जल्दी हमारे बीच में हो। इसके अलावा हमारे बीच में जानवरों से संबंधित समस्याएँ भी हैं, जैसे बंदरों का आतंक इस पूरे क्षेत्र में रहता है। कई बार हमारे द्वारा यहाँ पर बंदरों को पकड़ने का प्रयास भी वन विभाग के माध्यम से किया गया। हमारा यही प्रयास है कि उन बंदरों के आतंक से भी हमें निजात मिले। इसके अलावा जैसा मैंने कहा कि स्वास्थ्य विभाग, स्वास्थ्य हमारा बेहतर रहेगा तो हमारा समाज बेहतर रहेगा। उसका भी प्रयास है कि हमारा एक यहाँ पर स्वास्थ्य केंद्र एक और खोला जाए, जिससे स्वास्थ्य सुविधाओं का और बेहतर इस्तेमाल इस वार्ड में हो सके।
जिस तरीके से अगर हम बात करें तो जैसे कि आप क्षेत्र पार्षद हैं और अपनी जनता के लिए कहीं ना कहीं जैसे कैंप वगैरह लगते हैं हर जगह से, तो स्वास्थ्य कैंप हो गया या अदर कैंप हो गया, क्या आपके माध्यम से कुछ इस तरीके से किया जाता है?
हमारे इस वार्ड में लगभग अभी तक हम चार पाँच कैंप यहाँ पर लगा चुके हैं और चाहे आँखों से संबंधित बीमारी, कई वृद्ध ऐसे हैं कि जिनकी आँखों की समस्या का समाधान नहीं हो पाता, वो लोग पेड नहीं कर पाते हैं, तो उनको हम अपना स्वास्थ्य कैंप के माध्यम से उनके इलाज करने की सुविधा हम लोग उपलब्ध कराते हैं। इसके अलावा अभी कोविड टेस्ट हमारे बीच में लगभग तीन चार कैंप हमारे इस क्षेत्र में हमारे कोरोना काल के दौरान लगाए गए। इसके अलावा ब्लड डोनेशन कैंप भी हमारे क्षेत्र में निरंतर चलते रहते हैं। अभी तक हम इस दो साल के दौरान भी चार कैंप ब्लड डोनेशन के यहाँ पर लगा चुके हैं। इसके अलावा जो भी हमारी जनता की मांग के अनुसार हमारे बीच में कोई समस्या आती है, इस स्वास्थ्य कैंप के माध्यम से हम लोग निरंतर इसके यहाँ पर करते रहे, अपने वार्ड के अंदर में करते रहते हैं।
आज हमने जाना कि नाइन्टी वन वार्ड में किस प्रकार से सुखबीर बुटोला जी जो कि पार्षद हैं, किस प्रकार से अपने वार्ड को एक आदर्श वार्ड बनाने का प्रयास कर रहे हैं। बहुत से कुछ कार्य उन्होंने किए जो कि अभी उन्होंने हमारे चैनल के माध्यम से बताया और आगे क्या-क्या प्रयास हैं उन्होंने वो भी बताया। तो आप दो शब्द अपनी क्षेत्र जनता को कहना चाहेंगे?
मैं सभी जनता से ये अपील करूँगा कि दो वर्ष का कार्यकाल मेरा हुआ है और आपने देखा कि लगभग आठ दस महीने तो कोरोना काल में चले गए हैं, पर आपकी अपेक्षाओं पर मैं खरा उतरने का प्रयास करूँगा और मेरा जो भी तीन साल का कार्यकाल है, जो भी समस्याएँ आप निरंतर मेरे बीच में लाते रहेंगे, मैं उनका समाधान करने का पूरा प्रयास भरकर प्रयास करूँगा और क्षेत्र के विकास के लिए मैं पूरी तरह आप लोगों के बीच में समर्पित हूँ। और मेरा आपसे भी सहयोग है, आपसे भी अपेक्षा है, सभी जनता से अपेक्षा है कि थोड़ा सा आप लोग भी मुझे सहयोग करें। और जैसा कि मैंने पूर्व में भी कहा है कि सफाई पर बहुत ज़्यादा ध्यान देने की आवश्यकता है। सफाई नगर निगम या पार्षद की जिम्मेदारी नहीं, हम सब की जिम्मेदारी है। और जब हम सब इस समस्या का समाधान करने के लिए उतरेंगे तो हमारे बीच में सफाई की बहुत बड़ी समस्या का समाधान होगा। मैं इसी निवेदन के साथ अपनी बात ख़त्म करता हूँ।
बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका। आपने अपने वार्ड को एक आदर्श वार्ड बनाने का जो कि प्रयास है आपका और क्या आगे का आपका प्लान है वो आप लोग आपने हमसे डिस्कस किया, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद सर।
मैं आपका भी, आपके चैनल का भी बहुत बहुत धन्यवाद व्यक्त करता हूँ। आप निरंतर इस हमारे वार्डों की समस्याओं के समाधान के लिए आप लोग प्रयासरत हैं और समस्याओं को उठाते रहते हैं। इसके लिए मैं आपके चैनल का और आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद व्यक्त करता हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद।
तो आज एक नए चेहरे के साथ हमारे से मुलाकात हुई थी जो कि 91 वार्ड में आज हम पहुँचे थे और सुखबीर बुटोला जी जो कि पार्षद हैं, जो कि उन्होंने अपने क्षेत्र की एक वार्ड को एक आदर्श वार्ड बनाने का जो भी उनका एक सपना है और किस तरीके से उनका प्रयास रहा है और आगे क्या प्रयास रहेगा उसके बारे में उन्होंने हमसे डिस्कस किया। दोबारा आपसे मुलाकात होगी एक नए वार्ड के साथ, एक नए चेहरे के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।